इकनॉमिक्स एक बहुत ही ड्राय सब्जग लोग कहते हैं इसे इतना है नहीं लेकिन लोग इसे समझते बहुत जादा ड्राय है तो मैं आपको एकनॉमिक्स की जो बेसिक डेफिनेशन है लियोनल रॉबिंस की उसको कुछ एक्स्पेंड करने की कोशिश करता हूँ पर्स कीजिए कि हमने यहां काइद अदम के मदार से युनिवर्सिटी ओफ कराची जाना है अब सोचें कि हम कितने रस्तों से जा सकते हैं या रस्तों से मेरी मुराद है किसकिस्परेशनuencia को यूज़ करते हूए यया किस किस किसम की गाड़ी या किसी और ट्रांस्पर्र को य पहली बात कहता है कि human wants are unlimited, इंसान की जो खौइशात होती है, वो बेशमार होती है, तो आप कोई भी खौइश कर सकते हैं किसी भी रस्ते से जाने के लिए, आप सोचते हैं मैं aeroplane से जाओं, आप सोचते हैं मैं helicopter से जाओं, आप सोचते हैं मैं train की पट्टी बिच्वा कर train से जाओं, आप सोचते हैं मैं नहर खुदवा कर ship बनाओ और ship से जाओं, तो आप कोई भी खौइश कर सकते हैं, यह पहला मामला है, second, अब अगर मैं उस पर एक budget limit लगा दूँ क्या भाई, आपकी वालदाना आपको 100 रुपए दी और 100 रुपए में यह आना जाना है, तो आप देखेंगे बहुत सारे options को बहुत कट होना शुरू हो जाएंगे, और रहे देके शायद bus का या university के point का जो university bus होती उसका option बने, तो अब यह university बस एक सिर्फ वो तो यूज नहीं कर दे जिन्होंने economics बढ़ी है, बलकि बहुत सारे बच्चे से यूज कर दे होता है, ठीक है, तो economics की यह ग्लेवन रॉबिंस की definition क्या है, वो यह है असान अलफाज में कि इंसान की खुआशात लामहदूद हैं, अब इंसान क्या करता है, जो चीज उसे best लग रही होती है, वो उसे choose करता है, इसका नाम economics है, तो अगर आपको मजीद economics के जो है ना वो lessons लेने हो तो आप मेरे channels को subscribe कीजिए, और वनना इस नंबर पर मुझसे राप्ता करके कोई भी आपका मसला हो तो आप मुझसे discuss कर सकते हैं, thank you.